नमश्कार आदाप से सिया काल आप देख रहे हैं टॉप टैन जेकी निउस ब्रेय कई निज़र डालते हैं दिन बर की खबरों पर उतरी कश्मीर बारा मुला के सोपर जिला में सुरक्षा बलो और आतंकियों में हुई मुठ बेड जिसमें सुरक्षा बलो को मिली बड़ी काम्याबी लश्क्रे ताइबा के टॉप कमांडर फियाज एहमद समेट दो और आतंकियों को सुरक्षा बलो ने किया डेर फियाज एह अर्मद पर 10 लाक रुपे का इनाम भी गोशित किया गया था वही इसी कड़ी को पॉलीस सेना की 22RR और CRPF की टीम ने मिलकर अंजाम दिया बारतिय सेना आल आउट आतंकवाद में लगी हुई जिसमें आतंकी टॉप कमांडर मारे गे इसमें साफ जाहिर होता है कि कमांडरों क सामने आना ही आतंकवाद का खात्मा सेना को बड़ी मातरा में असला मिला सेना गी एक और बड़ी काम्याबी से साफ पता चलता है आतंकियों के मनसूबे वही बारतिय सेना भी उनके नापाक मनसूबों को नाकायम्याब करती हुई श्री नगर के पंज नाडा में पेश आई सलक दुर गटना जिसमें स्कूटी पर सवार तीन लोगों की मोका पर हुई मरितियू आई ये दिखाते हैं ये रिप अपर गौल के लाघ नो है ये लिफार कर द दूले कि मैं आचलाणe है गएले अचला कर त्धक अगरेक्षटा आखाट श्री रेम जारेम है अटीयागरे ये पांटोई एपांटेश गुरुपूर निमार देवस अपारे डिस्टे के पहुंच के बाबा भीरम शाह गद्धी गुरु निवास में भी शिशे ने गुरु की पूजा कर लिया गुरु का अशिर्वाद थे ग्या कर सकता हो इन्याлож भी है समय कुछ कर दिक ही अपारे निर्वां सबकाँ में हमारे सपिया बाइव fid़ में है गळाय का विया लिर रवादоч by बाम में, भी हुआ खाशएक यह पुलिए भीकर्माव मैं अंतर देखे अपी कर्वाओगाओं देखे नें दॉजुटें सावन महीने की वर्षय ने थनामंडी रोड को बदला नाले में आईए कुछ तस्वीरों के साथ बताते हैं आपको किस तरह से लोगों को राज्जोरी से थनामंडी जाते हुए करना पड़ता है परिशानियों का सामना डिरेक्टरेट आफ टूरिजम की तरफ से थनामंडी से शादा श्रीफ तक जाने वाले मार्क पर लगाए गये थी स्ट्रीट लाइटे लगबग लाको रुपे की लागत से ये कारे किया गया था पर महज हो अब सिर्फ एक स्ट्रक्चर बन कर रह गई हैं इसी पर सानिय लोग आते हैं और इस जियारत की बड़ी महानता है इस जियारत पर जब भार से टूरिस्ट आते हैं और पूरे खिता पीर पंजाल की कुपसूरती को अपने देश विदेश में बताते हैं इस पर जेके नियूस ब्रेक की ग्राउंड रिपोर्ट म.डी राकेश तारा के अगर बात की जाए तो इस समय थर्णा मंडी से शात्रा के लिए जो रोड जाती है उस पर डेक्टरेट आफ टूरिजम ने लाइस्ट इंस्टॉल की थी जी हाँ लगाई गई थी कि इस मकसद से कि दिन को भी एरिया की खुबसूरती दिखाई दे और रात को भी ये एरिया जगमगाता रहे यात्री लोग दिन को भी आते हैं रात को भी आते हैं और आने जाने में उन्हें कोई परशानी ना बने जी हाँ हर तरफ रोशनी ही रोशनी हो लेकिन वो मकसद डेक्टरेट आफ टूरिजम का कही न कही खोकला नजर आ रहा है ग्राउंड पर हम अपने कैमरा में इन से आगरे करेंगे कि वो तस्वीरे बताएंगे कि किस तरह से लाइट्स जो हैं वो सिर्फ एक स्ट्रक्चर बनकर ही रहे गई जी हाँ ये लाइट्स जो की रोशनी के लिए लगाई गे थी लेकिन ये रोशनी तो देना सकी ये सिर्फ एक स्ट्रक्चर बनकर ही रहे गई लाखों करोडों की अगर बात करें तो इन पर खर्चा आया लेकिन ये प्रापर लाइट्स चल नहीं पाई अगर इंस्टॉल की थी तो इसकी देखरे करना भी जो है ड्रक्ट्रेट आफ टूरिजम का फरस बनता जहां के स्तानिये निवासुशियों से हमारी बात कोई उन्हों नहीं कहा की सिर्फ जग नगाई गई एक दो दिल ही लाइट्स जगी उसके बाद लाइट जगना बंध हो गई अपनी रोशनी देना बंध हो गई जी हां ये बड़ा स्वालिये निशान ड्रक्ट्रेट आफ टूरिजम की बात करें तो लाखों क्रूनों रुपे लगा कर खास कर शादार श्रीफ जैरत के बात करें शादार श्रीफ जैरत में तो पूरी तीश से लोग यहां पर आते हैं और अपनी मन्नत मांगते हैं और पूरी होती है और यहां खुशी-खुशी आकर यहां बाबे के दरबार पर आकर जो तो है अपनी मन्नत पूरी होती है और उस पर यहां आते हैं और बाबाजी के धर्शन ली जाए तो जिस तरह से लोगों की मनों कौमने पूरी होती हैं उसी को लेकर एक दिन की बात करें तो हजारों के हिसाफ से लोग यहां पर आते हैं और लंगर दूर दूर से आते हैं और इस जहरत में लंगर लेते हैं जी हां अगर बात की जाए तो परसाथ ग्रहन करते हैं बिना किसी मज़ों मिलत ये लों मुस्लिम सिक इसाई सभी यहां पर आकर इस धरगा में खाली जोली लेकर आते हैं भर कर जोली ले जाते हैं ये कहने का बात ये है कि हर व्यक्ति की मनों कामना पूरण होती है और खासकार अगर बात की जाए तो जिस तरह से टुरिजम की बात करें तो टुरिजम विवात को पता है कि खासकार अगर बात की जाए तो जिस तरह से शात्मा शरीव जहरत पूरे धेश में लोग इसे मानते कोई दुकान हो मकान हो घर हो लोगों ने इनकी तस्वीर खिंचकार अपने घर में लगाई हुई है बड़ा दुख आता है कि ऐसी पवित्र जगा में लोग आते हैं लेकिन डिपार्टमेंट राइट्स प्राप्मर क्यों नहीं दे पाता इस रास्ते में ये स्वाल ये निश आफ़ान ड्रेक्टरेट आफ टूरिजम पर क्या जो भी टूरिजम की बात करें तो खासकार खिता पीर पंजाल कहीं न कहीं पहले ही टूरिजम से जो है वंचित जिहां टूरिजम की डिपार्टमेंट की बड़ी कमिये ऐसी ऐसी जगाएं हैं जो की देखने को बनती हैं इसकी हरयाली, इसकी खुबसूरती तो अगर ऐसे कारे करेंगे डिरेक्रेटाफ टूरिजम हमें लगता है कि कही न कही जो है ये खुबसूरती बाहर लाणे में टूरिजम जो है इसमें भागयतारी निपा रहा है कि हमारे इस पीर पंजाल खिता की खुशूर्थी में कहीं न कहीं रोक लगा रहा है टूरिजम डेक्रेट आफ टूरिजम बात की जाए तो यहां के स्थानिय लोगों का यही कहना कि लोग दूर दूर से आते हैं लेकिन रात को भी लोग जाते हैं कहीं लोगों ने मन्नत मांगी होती है कि हमने शाद्राश्रीफ नंगे पाउ पैदल जाना है लेकिन लाइट्स का ना होना उन्हें भी जाने में कहीं न कहीं दिक्कत होती है तो हमारी परश्यासन और ड्रक्रेट आफ टूरिजम की बात करें, टूरिजम दिवाग की बात करें, तो काक्सों में लिखित बातों पर ध्यान न दें, ग्राउंड पे जो कार्य किये हैं उन पर देखरे करें, ताकि पैसा तो इंस्टाल किया, लाइट्स तो लगाई, लेकि इस लाइट्स की बात करें, तो इसको प्रापर तरीके से ठीक किया जाए, जहां से देश विदेश से लोग बाबा गुलाम शा बात्सा की बात करें, तो ये जहरतल देश विदेश के लोग यहां पर अपनी मनते मांते हैं और पूरी होती हैं, और ऐसी बाबा गुलाम शा बात्षा जहरत जो है यह अगर हमारी अगर बात करें किता पीर पंजाल की एक रोनक हैं किता पीर पंजाल में अपना अशीरवाद बनाई बैठे हैं तो हमें ऐसी बातों को जो है ध्यान रखना होगा जिस से इस जगा की खुबजूरती मंटैन रहे राकेश तारा जेके न्यूस ब्रेक राजोरी जम्मू के विक्रा में चोक में कॉलेज चात्राओं ने किया जोदार परदशन और रीचेकिंग की मांग की इनके पेपर एक्चुली पेपर कंडक्ट हुए थे और मल्टीपल चॉइस की आंसर की रिलीज की जाती है इन्होंने अपने पोटल पे आंसर की को रिलीज नहीं किया और ये बोल रहे हैं कि आंसर की जो है पोटल पे आंसर की जो है हम नहीं रिलीज करेंगे और रीचेकिंग जो है हम नहीं करेंगे हमारी मांग है कि री चेकिंग होनी चाहिए या फिर आंसर की को रिलीस करना चाहिए शिरिया मरनात जमीन विवात के अंदोलन में शहीद हुए कुलदीप वर्मा की पूनियती थी पर आज उन्हें बीजेपी द्वारा दी गई शर्दान जली अपने बीजेपी पार्टी आफिस कच्ची चाहवनी में शहीद कुदी वर्मा जी अमर रहे अमर रहे अमर रहे उस महान वीर कुलदी वर्मा को शादान जी देने के तो यहां परिकतित हुए हैं जमुजिला पस्चिम के तरफ से एक कारिकर्म रखा गया है उसमें उस महान वीर को याद किया जा रहा है जिन्होंने 23 जुलाई 2008 को अमर नाथ लैंड रों के ओपर हम सब जानते हैं जब हमारी आस्ता के ओपर चोट हुई थी ऐसे समय में उन्होंने शहादत दे कर जमुज के सभी लोगों को जमुज खिते के जमुज प्राविंस के सभी लोगों को एक जुट किया था सबी एक लाय में होकर हमारी आस्था के ओपर चोट इसके वरुद उस समय की ततकलिन सरकार के विज़ सब ने लड़ाई लड़ी थी और हम सब ने विज़ई पाई थी इसके बाद भी शहादतों का दोर जो है वो चला था आज जब हम सब समयते हैं तीन सो सतर का जाना पैंतीसे का जाना शामा परशाद मुखर जी उनकी शहादत के बाद लगातार से जमू किश्मीर के हित के लिए लड़ाई लड़ने वाले वीर जो थे उनमें कमी नहीं आई शायद उसी की कड़ी में कुल्दीब वर्मा जी और बाकी शहीद जिन्होंने उस अमरनाथ रो में जो थी उस जमीन के टुकड़े के लिए जिसके लिए कुछ कहा गया था कि एक जमीन की एक इंच बूमी का टुकड़ा भी जो है अमरनाथ शायद वोर्ड के लिए जो है वो नहीं दिया जाएगा उसके लिए उन्होंने शादत जी जो दी थी पूरे जमू को एक जुटो कर एक लाए में सब लोगों ने जिसरी के एक वातावरन उस समय में रखा था वो अपने आप में मिसाल था उस महान वीर से प्रेहना लेकर हम सब यहां पर जाएं जमू जलापस्चिम की तरफ से कारिकरम रखा गया था इस कारिकरम में उनकी धर्म पतनी शिल्पी वर्मा जी और पार्टी के सब प्रमुक कारिकरता भी है और उस महान शादत से हम लोग प्रेहना लेकर यहां से सुन्दरबनी के शिरी एक हजार आठ महामद लेश्वर स्वामि विश्वात्मानांद सरस्विती महराज के शिश्यों ने गुरु पूर्निमा पर लिया आशिरवाद और की गुरु की पुझा आये दिखाते हैं ये रिपोर्ट एक शिर्प्म्न ला एक हैं आदिन वान लोका डीक पाल में रहतना तर्स्वात्माना था कैसरे 2 पाल में रोका थार्स्पाल में रहता है इक पाल में रहतना हैं। कि अक टुकार परकता आफ Ayina है एक फाल में पाल में आपना है है हिक फाल में आफना है जो तस तो बेंगा के आणिना बजाते हैं अगले जगाम में हो कोपी ना आते के आते हैं इक पल में रोना है इक पल में रसना है इक पल में रोना है इक पल में रसना है अपने गर्मों का इसाब रखना है अपने गर्मों का इसाब रखना है इक पल में रोना है इक पल में रसना है इक पल में रोना है इक पल में रसना है इक पल में रसना है इक पल में रसना है कलवार चोक में भी गुरु पुर्णिवा पर स्वामी दिनेश बारती जी के आश्र में भी बड़ी माता में शीशों ने गुरु पूजा में हिस्सा लिया शीशों द्वारा माता टेकर गुरु जी से आशिर वाद प्राप किया हम सनातन धर्म के संभाहक लोग हैं व्यास जी की इस मर्ती में क्योंकि उन्होंने समस्त एक वेद को तीन वीदों में भक्त किया पहले एक वेद था जिसको रिग वेद के तीन भाग हुए और फिर चार वेद हुए रिग अथर्व यजूर और साम और उन्हें वेद व्यास जीने एक लाख मंत्रों में पंचम वेद यानि की महा भारत की रचना की 18 महा पुरानों की रचना की हमारे सनातन धर्म को उस ओज तेज के प्रकाशे भरकर आज व्यास पूर्णिमा के दिन हमारे सारे विविद सास्त पूल हुए हैं इसलिए गुरु इसमर्ती के रूप में हम व्यास पूर्णिमा मनाते हैं आपके सभी चैनल के माध्यम से आपके जो दर्शक है उनको व्यास पूर्णिमा की हादिक शु पर करते हैं जीवन धन्ने होता है इसलिए गुरू भी नभवनी की तरहिना कोई ये थी दिन बर की जम्मु कश्मीर की खबरे मैं शाजीमा चाड़त दीजे इजाजत और देखतरिये टॉप 10 जेके नियूस ब्रेक